नमस्कार दोस्तों, तो PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो अपना लक्ष्य है, जो अपना टारगेट है, वो अपने धीरे धीरे इसको कवर करते चल रहे हैं। तो अपनी RBSE राजस्थान अध्ययन की पुस्तक का रिवाइज अपने लिए चल रहा है, क्योंकि संपूर्ण निचोड़ आपको दिया जा रहा है छोटे छोटे पार्टों के अंदर। तो आज अपने कक्षा दस के अंदर चार नंबर पार्ट की बात करेंगे और इस इससे पहले मैंने कक्षा दस की तीन नंबर यानी कि एक, दो और तीन कंप्लीट करवा दिए। आज अपने चार नंबर पार्ट की बात करेंगे और अपने इसी चैनल पर इसका अलग से प्लेलिस्ट भी बनी हुई है। अगर कोई साथी सारी क्लासेस देखना चाहे तो छः से बारह RBSE के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप सभी क्लासें देख सकते हो। तो ये क्लास स्कूल व्याख्याता, सूचना सहायक, जूनियर अकाउंटेंट, राजस्थान पुलिस और बहुत जल्द ही पशुचर भर्ती के जो है आवेदन प्रक्रिया वो स्टार्ट होने वाली है। इन सभी एग्जाम के लिए ये राजस्थान अध्ययन की बुक है, वो आपको मैं रिवाइज करवाना चाह रहा हूँ। तो One Liner Question के रूप में अपने इसके अंदर बात कर रहे हैं। अगर कोई साथी इस बुक को ऑनलाइन मंगवाना चाहता है तो अस्सी पाँच सौ अस्सी बाईस डबल जीरो एक, अस्सी पाँच सौ अस्सी बाईस डबल जीरो एक है, इस पे व्हाट्सअप मैसेज करोगे आप, ओनली व्हाट्सअप मैसेज करके आप पूछ लेना भी इस बुक का प्राइस कितना है और हमें ऑनलाइन बुक मंगवानी हो, प्राइस पूछ के आप इसी नंबर पे ऑनलाइन पेमेंट कर देना। ऑनलाइन ऑनलाइन आप एड्रेस भी वगैरह व्हाट्सएप पे भेज देना। चार से पाँच दिनों के अंदर आपको ये बुक भी मिल जाएगी। तो NANAK CLASSES के नाम से ये बुक आएगी आपके पास है, ऑनलाइन बुक आप इस नंबर पे मंगवा सकते हो। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। सभी साथियों को गुड इवनिंग। और डेली आपको ये क्लास है ना, कल तो संडे था मिली नहीं थी, लेकिन डेली आपको ये क्लास रोज शाम में सात बजे मिलती है। तो स्टार्ट करें। अपने तीन सौ चार नंबर क्वेश्चन तक बात कर ली थी, अब अपने आज पढ़ते हैं आगे। आज अपने अजमेर के चौहान और आमेर के जो अमेर के जो शासक है उनकी बात इस क्लास के अंदर करेंगे। देखो पहला क्वेश्चन, पृथ्वीराज तृतीय का जन्म कहाँ हुआ था? तो सभी को पता है पृथ्वीराज तृतीय का जन्म हुआ था अहिन पाटल गुजरात के अंदर इनका जन्म हुआ था। तराइन के प्रथम युद्ध में किसकी विजय हुई थी? तो ये हुई थी पृथ्वीराज चौहान तृतीय की। अगर कोई साथी स्कूल व्याख्याता के लिए CURRENT AFFAIRS की टेस्ट सीरीज लेना चाहे तो हमारे PRATAP CLASSES APP के अंदर है स्कूल व्याख्याता यानी कि फर्स्ट ग्रेड के लिए, फर्स्ट ग्रेड के लिए ओनली CURRENT AFFAIRS की टेस्ट सीरीज चल रही है, जिसके अंदर एक साल की वैलिडिटी रहेगी। जब तक आपका जो है फर्स्ट ग्रेड का आगामी एग्जाम नहीं होगा तब तक आपको इसके अंदर CURRENT AFFAIRS से मिलता रहेगा। जो जो फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट ग्रेड में जो जो टॉपिक है ना CURRENT AFFAIRS के, वो आपको वहाँ पर है टेस्ट सीरीज में मिलते रहेंगे। इसी के साथ मैं जल्द ही आपके लिए यूट्यूब पर भी व्याख्यान की स्टार्ट है करने वाला हूँ।
तराइन के प्रथम युद्ध में किसकी विजय हुई? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय की। हरिकेली नाटक किसके द्वारा रचित है? तो हरिकेली नाटक है विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा। कौन से विद्वान पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में थे? तो ये चंद्रबरदाई, जनार्दन और जयानक, ये कौन थे? ये पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबार में ये विद्वान थे। तराइन का प्रथम युद्ध किन किन के बीच में हुआ था? तराइन का प्रथम युद्ध किन किन के बीच में हुआ? तो ये हुआ था किसके बीच है? चौहान तुर्कों के, तुर्क के बीच। इसका मतलब ये है भी चौहानों में पृथ्वीराज चौहान तृतीय था और तुर्कों में कौन थी? मोहम्मद गोरी। किस शासक के शासनकाल को चौहान शासनकाल का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बीसलदेव। किसका? बीसलदेव का जो शासनकाल है ना, वो चौहान शासनकाल का स्वर्ण काल है कहलाता है। किस चौहान शासक ने पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ये करवाया था अर्णोराज ने। किसने करवाया था? अर्णोराज ने इसका निर्माण करवाया था। सम्राट पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता कौन थे? तो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के पिता थे सोमेश्वर। कौन थे? सोमेश्वर। पृथ्वीराज तृतीय किस वर्ष अजमेर के शासक बने? तो ग्यारह सौ सतहत्तर के अंदर बने। तराइन के युद्ध का विस्तृत विवरण किस ग्रंथ में मिलता है? तो तराइन के युद्ध का विस्तृत जो वर्णन है वो मिलता है पृथ्वीराज रासो के अंदर। किसके अंदर है? पृथ्वीराज रासो में। चौहान वंश के संस्थापक वासुदेव की राजधानी कौन सी थी? तो चौहान वंश के संस्थापक कौन थे? वासुदेव चौहान, और इनकी राजधानी थी सांबर। कौन सी थी? सांबर इनकी राजधानी थी। अजमेर के चौहानों को चौहानों के नाम से जाना जाता है। अजमेर के चौहानों को चौहानों के नाम से जाना जाता है, वो जाना जाता है स्पादलक्ष। कौन सा? स्पादलक्ष। किस चौहान शासक ने शाकंभरी के स्थान पर अजमेर को राजधानी बनाई? किस चौहान शासक ने शाकंभरी के स्थान पर अजमेर को राजधानी बनाई? तो ये बनाई थी अजय राज चौहान ने। किसने बनाई थी? अजय राज चौहान ने। और अजय राज ने अजमेर शहर कब बसाया था? ग्यारह सौ तेरह के अंदर। कब बसाया था अजय राज ने? अजय राज ने अजमेर शहर कब बसाया? ग्यारह सौ तेरह के अंदर। अब देखो चौहान शासकों शासन व्यवस्था के अनुसार कालक्रम देखो इनका। सबसे पहले विग्रहराज चतुर्थ, फिर पृथ्वीराज द्वितीय, फिर सोमेश्वर, फिर पृथ्वीराज तृतीय। तो इनका ये कालक्रम अनुसार क्रम वाइज इनको ये शासन करे थे इन्होंने। अब अपने बात करते हैं अर्णोराज के बारे में। सबसे पहले आपको पता है अपनी राजकाल के प्रारंभ में उन्होंने एक गजनबी आक्रमण को खदेड़ दिया था। किसने? अर्णोराज ने। वह मालवा के नरवर्मन को पराजित करने में भी सफल रहा। कौन? अर्णोराज। उसने चालुक्य नरेश जयसिंह सिद्धराज की पुत्री से विवाह भी किया था। किसने? अर्णोराज ने। और वह अपने ही पुत्र जगदेव के द्वारा मारा गया था, यानी कि अपने ही पुत्र जगदेव के द्वारा मारा गया था। तो अर्णोराज पितृहंता कौन था चौहानों का? तो वो था जगदेव।
पृथ्वीराज तृतीय व मोहम्मद गोरी के मध्य कितने युद्ध लड़े गए? तो ये आपको पता है तराइन का प्रथम युद्ध है और तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के बीच में दो युद्ध लड़े गए। पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चालुक्य शासक कौन था? तो वो था भीम सिंह द्वितीय। कौन था? भीमदेव द्वितीय पृथ्वीराज चौहान तृतीय का समकालीन चालुक्य शासक था। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किसके शासनकाल में राजस्थान का भ्रमण किया था? तो ये क्या था पृथ्वीराज चौहान तृतीय के शासनकाल में। जो सूफी संत है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, उन्होंने राजस्थान का भ्रमण किसके शासनकाल में किया? पृथ्वीराज चौहान तृतीय के काल में। किस शासक द्वारा बनाए गए संस्कृत महाविद्यालय को कुतुबुद्दीन ऐबक ने ढाई दिन की झोंपड़ी में बदल दिया? तो ये विग्रहराज चतुर्थ के द्वारा एक बनाया गया था संस्कृत विद्यालय, जिसने कुतुबुद्दीन ऐबक ने इस संस्कृत विद्यालय को तुड़वा कर वहां पर ढाई दिन की झोंपड़ी बना दी थी। चौहान राजवंश का संस्थापक शासक था तो वो था वासुदेव चौहान। कौन सा था? चौहान राजवंश का संस्थापक कौन था? वासुदेव चौहान। अजमेर नगर की स्थापना के पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी कौन सी थी? वो थी सांबर। कौन सी थी? सांबर। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने जालोर के किस शासक को उस समय का भारत का महान व शक्तिशाली शासक बताया? वो था उदय सिंह। कौन था? डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा ने जालोर के किस शासक को उस समय का भारत का महान और शक्तिशाली बताया था? उस समय किसको बताया था? उदय सिंह को। चौहानों पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण किस चौहान शासक के काल में हुआ? चौहानों पर जो प्रथम मुस्लिम आक्रमण है ना, वो किस चौहान शासक के काल में हुआ था? ये हुआ था दुर्लभ राज के समय। किसके समय? दुर्लभ राज। वीर सातलदेव और सोम किस युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुए थे? वीर सातलदेव है और सोम है वो किस युद्ध में वीर गति को प्राप्त हुए? तो ये 1308 के अंदर हुआ था सिवाना दुर्ग का युद्ध। कौन सा हुआ था? 1308 में सिवाना का दुर्ग हुआ, उसमें ये दोनों शहीद हुए थे। इतिहास में मालदेव मुछाला के नाम से कौन विख्यात थे? तो वो थे मालदेव सोनगरा। कौन थे? मालदेव सोनगरा। अलाउद्दीन खिलजी के निम्नांकित विजयों को काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो अलाउद्दीन खिलजी ने सबसे पहले चित्तौड़गढ़ दुर्ग जीता, ये रणथंभौर, फिर उसके बाद में चित्तौड़गढ़, फिर सिवाना और फिर जालोर। ये क्रम कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, ध्यान रखना। जब अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर पर आक्रमण किया उस समय वहां के शासक कौन थे? तो वहां के शासक थे कान्हड़देव। कौन थे? जालोर के शासक कौन थे? कान्हड़देव। जालोर के चौहान शासकों में से कौन से राजा को दिल्ली के किस सुल्तान के आक्रमण का सामना नहीं करना पड़ा? देखो भी जालोर के चौहान शासकों में से कौन से ऐसे राजा थे जिनको दिल्ली के किसी के सुल्तान के आक्रमण का सामना नहीं करना पड़ा? वो थे चाचिंग देव। इसमें सामना नहीं करना पड़ा चाचिंग देव से। रणथंभौर दुर्ग पर दिल्ली सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण करने का मुख्य कारण क्या था? इन्होंने अलाउद्दीन के विद्रोही सैनिक नेता थे मोहम्मद शाह को हमीर द्वारा शरण देना, यानी कि हमीर रणथंभौर का शासक था हमीर, उसने क्या है अलाउद्दीन का एक विद्रोही सैनिक था मोहम्मद शाह, उसको उसने शरण दी थी।
हमीर देव चौहान का कौन सा शासक जलालुद्दीन खिलजी से युद्ध करते हुए मारा गया? तो ये गुरदास सैनी। कौन सा मारा गया था? गुरदास सैनी मारा गया। हमीरदेव चौहान के साथ विश्वासघात करने वाले सेनापति कौन थे? वो थे रणबल व रत्तीपाल। इन्होंने क्या है, हमीरदेव चौहान के साथ एक विश्वासघात किया था। उन्होंने अपने जीवन के अंदर सोलह युद्ध लड़े, लेकिन जो सत्रहवां युद्ध है ना, ये रणमल रत्तीपाल के विश्वासघात के कारण ये हार चुका था। हमीर रासो ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो ये हैं जोधराज। ध्यान रखना, हमीर रासो ग्रंथ किसका है? जोधराज का। पृथ्वीराज तृतीय की आवश्यकता के दौरान शासन कार्य में उसके प्रधानमंत्री का सहयोग और मार्गदर्शन रहता था। यह प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय थे केमास। कौन थे? केमास। किस चौहान शासक ने पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ये अर्णोराज ने क्या है, पुष्कर के अंदर वराह मंदिर का निर्माण करवाया था। कीतू एक महान राजा है, इस उपाधि से कीर्तिपाल को किसने नवाजा था? कीतू एक महान राजा है, इस उपाधि से नवाजा था कीर्तिपाल को मुहानोत नैणसी ने कहा था। ये किसने कहा था? मुहानोत नैणसी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग पर आक्रमण किया? तब उसके दो सेनापति नाहर खां और भोज मारे गए, तो वहां पर सिवाना दुर्ग पर। जब अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना दुर्ग पर आक्रमण किया तब उसके दो सेनापति थे नाहर खां और भोज, ये दोनों सेनापति मारे गए। वीरमदेव सोनगरारी बाता और कान्हड़देव प्रबंध ग्रंथ के लेखक कौन है? तो वो है पद्मनाभ। कौन है? वीरमदेव सोनगरारी बाता और कान्हड़देव प्रबंध ग्रंथ के लेखक कौन है? पद्मनाभ। चौहान वंश के किस शासक को नाग नागभट द्वितीय के दरबार में वीर की उपाधि दी गई? तो ये किसको दी गई थी? गुवक को। किसको दी गई? चौहान वंश का एक शासक था गुवक, उसको क्या है, नागभट द्वितीय के दरबार में वीर की उपाधि दी गई थी। तारागढ़ दुर्ग को राजस्थान का जिब्राल्टर किस इतिहासकार ने कहा? तो ये कहा था बिशप हेबर ने। किसने कहा था? बिशप हेबर ने तारागढ़ दुर्ग को राजस्थान का जिब्राल्टर कहा। चंद्रबरदाई का जन्म 1148 में कहाँ पर हुआ था? तो लाहौर के अंदर इनका जन्म हुआ। आला व उदल का संबंध किस युद्ध है? किस युद्ध से था? तो आला और उदल का संबंध था महोबा। किस युद्ध से था? महोबा युद्ध से इनका संबंध था। हार से निराश होकर जलालुद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग के बारे में कहा कि ऐसे दस दुर्गों को तो मैं मुसलमान के इकबाल के बराबर भी नहीं समझता? तो ये कहा था रणथंभौर के बारे में। किसके बारे में? रणथंभौर के बारे में, जो तेरह सौ एक के अंदर साका हुआ था ना, पहला साका रणथंभौर का। बारह सौ निन्यानवे में हिंदू घाटवाटी युद्ध में हमीर का कौन सा सेनापति मारा गया? तो ये मारा गया था भीम सिंह। किसका था ये सेनापति? ये रणथंभौर के शासक थे ना हमीर, उनका सेनापति था भीम है, जो बारह सौ निन्यानवे में हिंदू घाटवाटी युद्ध में मारा गया था।
अमीर खुसरो ने किस दुर्ग के बारे में कहा कि आज कुफर का घर इस्लाम का घर हो गया? तो ये कहा था रणथंभौर दुर्ग के बारे में कहा था। विजयादित्य किस शासक का दरबारी कवि था? विजयादित्य तो ये था हमीरदेव चौहान का, जो रणथंभौर के शासक थे ना हमीरदेव चौहान, उनके विजयादित्य है वो इनका दरबारी कवि था। राय पिथौरा तथा दल पुंगल की उपाधि किस चौहान शासक ने प्राप्त की थी? तो ये पृथ्वीराज तृतीय ने। किसने? राय पिथौरा, पीठ न दिखाने वाला, और दल पुंगल की उपाधि तो ये पृथ्वीराज तृतीय की थी। पृथ्वी भट्ट का संबंध किससे है? पृथ्वी भट्ट का तो ये है चंद्रबरदाई से। किससे है? चंद्रबरदाई। किस इतिहासकार के अनुसार कछवाहा वंश के शासकों को कुरम नामक रघुवंशी शासक की संतति होने से ये कुरुम वंशीय कहलाने लगे और साधारण भाषा में इन्हें कछवाहा वंश कहा जाने लगा? तो ये कर्नल जेम्स टोड ने कहा था। किसने कहा था? कर्नल जेम्स टोड ने। कछवाहा वंश प्रारंभ में किस वंश के सामंत थे? जो कछवाहा वंश है ना, आमेर के अंदर थे ना, वो प्रारंभ में किस वंश के सामंत थे? तो ये चौहान वंश के सामंत थे। दूल्हे राय ने बड़ गुजरों को हराकर कछवाहा वंश की प्रथम राजधानी थी। दूल्हे राय ने बड़ गुजरों को हराकर कछवाहा वंश की प्रथम राजधानी बनाई थी दौसा को। किसको बनाई थी? दौसा को। दूल्हे राय ने मीणाओं को हराकर परास्त करके अपनी दूर दूसरी राजधानी किसे बनाई? तो ये बनाई थी रामगढ़ को। ध्यान रखना, दूल्हे राय ने सबसे पहले बड़ गुजरों को हराकर सबसे पहले राजधानी दौसा को बनाई, फिर मीणाओं को हराकर किसको बनाई? रामगढ़। फिर 1207 में किसने आमेर में मीणाओं को प्राप्त करके उसे अपनी राजधानी बनाई? तो ये कोकिल देव ने। फिर आमेर को राजधानी किसने बनाया था? कोकिल देव ने। किस वर्ष भारमल ने भारमल ने अकबर के साथ अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह सांभर में किया था? तो ये किया था पंद्रह में। किस वर्ष है? यानी कि भारमल की पुत्री थी हरकाबाई, जिसको वर्तमान में कहते हैं ना, जो सीरियल चलता है अपने जोधा अकबर, तो जोधा अकबर, ठीक है, अकबर के साथ पुत्री का विवाह होता पंद्रह में। शासकों का कालक्रम देखो, भारमल का शासनकाल था पंद्रह से पंद्रह फिर भगवान दास का था तिहत्तर से पंद्रह सौ नवासी, मान सिंह का था नवासी से सोलह सौ चौदह और मिर्जा राजा जयसिंह का था इक्कीस से सोलह सौ सड़सठ। ये कालक्रम ध्यान रखना, एग्जाम के अंदर यही आता है भी कौन सा शासक किस शासक के बाद में आया था। ये एग्जाम में कई बार है, एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। भगवान दास ने अपनी पुत्री मानबाई का विवाह किससे किया जिसमें खुसरो का जन्म हुआ? तो सलीम यानी कि जहांगीर से इनका विवाह किया था मानबाई का। पंद्रह सौ नवासी में भगवान दास की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? लाहौर के अंदर। मान सिंह ने किन दो मुगल सम्राटों की सेवा की थी? तो अकबर और जहांगीर के समय जो मान सिंह ने इन दोनों की सेवा की थी।
नेक्स्ट देखो, पंद्रह सौ उनहत्तर में मानसिंह ने अकबर के किस अभियान में सुरजन हाड़ा को मुगल अधीनता स्वीकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो मानसिंह का पहला सैन्य अभियान था? तो ये ध्यान रखना किस अभियान में? रणथंभौर अभियान में। तो रणथंभौर के अंदर है इसका पहला सैन्य अभियान था जिसमें सुरजन सिंह हाड़ा को मुगल अधीनता स्वीकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। मान सिंह की मृत्यु सोलह सौ चौदह में कहाँ हुई थी? एलिचपुर में। कहाँ पर हुई थी? एलिचपुर में। अकबर ने किस आमेर शासक को फर्जंद व राजा तथा सात हजार का मनसब दिया था? तो ये दिया था मान सिंह को, क्योंकि सबसे विश्वास पात्र था मान सिंह अकबर का। आमेर शासक को, यानी कि आमेर शासक था, इसको फर्जंद व राजा और सात हजार का मनसब दिया था। भगवान दास की मृत्यु के बाद किस वर्ष मानसिंह आमेर के शासक बने? तो ये पंद्रह सौ नवासी के अंदर, ये मैंने अभी आपको बताया। मानसिंह प्रथम के बारे में देखो, पंद्रह सौ तिहत्तर में मानसिंह महाराणा प्रताप के पास संधि का तीसरा प्रस्ताव लेकर गए थे। ठीक है, ये मानसिंह प्रथम के बारे में ध्यान रखना है। मिर्जा राजा जयसिंह 1621 से सोलह सौ सड़सठ तक कितने मुगल बादशाहों का काल देखा था? तो मिर्जा बादशाह ने तीन जो है मुगल बादशाहों का काल देखा था। तो तीन कौन कौन से थे? जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। ठीक है, ये तीनों का देखा था। किस वर्ष मानसिंह प्रथम ने उड़ीसा जीतकर पहली बार उसे मुगल साम्राज्य का अंग बनाया था? तो ये पंद्रह सौ बानवे के अंदर। तो मानसिंह प्रथम ने क्या पंद्रह सौ बानवे में उड़ीसा जीतकर पहली बार उसे मुगल साम्राज्य का अंग बनाया था। अब देखो मिर्जा राजा जयसिंह द्वारा किए गए सैन्य अभियान के बारे में। 1623 में मलिक अंबर के विरुद्ध दक्षिण अभियान में किया, दक्षिण में अभियान किया। फिर सोलह सौ उनतीस में उत्तर पश्चिमी सीमांत में उज़बेकों के विद्रोहों को दबाया था। फिर तीसरा 1623 में जयसिंह ने खान ए जहां लोधी के विद्रोह को दबाया था। किसने? मिर्जा राजा जयसिंह ने। फिर और देखो इनके सैन्य अभियान सोलह सौ सैंतीस में जयसिंह को मिर्जा राजा की पदवी देकर सुजा के साथ कंधार भेजा गया। उत्तराधिकारी युद्ध में बहादुरपुर के युद्ध सोलह सौ अठावन में इसने सुजा को पराजित किया। मिर्जा राजा जयसिंह शिवाजी के साथ सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि हुई थी मिर्जा राजा जयसिंह और शिवाजी के बीच। और कवि बिहारी इनके दरबारी कवि थे, जिन्हें बिहारी सतसई नामक ग्रंथ भी लिखा था। किसमें? मिर्जा राजा जयसिंह के दरबारी कवि थे बिहारी। जयसिंह द्वितीय को स्वाई की उपाधि किस मुगल बादशाह ने दी थी? तो ये दी थी औरंगजेब ने। ध्यान रखना, जयसिंह द्वितीय को स्वाई की उपाधि किसने दी? औरंगजेब ने। सवाई जयसिंह ने कितने मुगल बादशाहों का काल देखा था? तो ये देखा था, वो था मिर्जा राजा जयसिंह। ये है सवाई जयसिंह, उसने तीन शासकों का काल देखा और इसने सात बादशाहों का काल देखा था। सवाई जयसिंह का जन्म हुआ था सोलह सौ अट्ठासी में। कब हुआ था? सोलह सौ अट्ठासी में।
औरंगज़ेब के उत्तराधिकारी संघर्ष के जाजाऊ के युद्ध में सवाई जयसिंह ने किसका साथ दिया था? तो ये दिया आज़म का। किसका साथ दिया था उत्तराधिकारी संघर्ष में? आज़म का साथ दिया था। औरंगज़ेब के बाद मुअज्जम बहादुर शाह के नाम से शासक बना और उसने आमेर में सवाई जयसिंह के स्थान पर विजय सिंह को शासित घोषित करके आमेर का क्या नाम रखा था? आमेर का नाम कर दिया था मोमिनाबाद। किसने? सवाई जयसिंह के स्थान पर विजय सिंह को शासित घोषित करके उसने किसने? मुअज्जम बहादुर शाह के नाम औरंगज़ेब के बाद, ठीक है, तो इसने मोमिनाबाद रखा था अजमेर, आमेर का नाम। सत्रह में किस जयपुर शासक ने नाहरगढ़ किले का निर्माण करवाया था? तो ये सवाई जयसिंह ने, ध्यान रखना, सवाई जयसिंह ने नाहरगढ़ किले का निर्माण करवाया था सत्रह में। सवाई जयसिंह द्वारा करवाए गए निर्माण कार्यों के बारे में देखो, ये देखो पूरी डिटेल। जयगढ़ दुर्ग में एक तो जयबाण तोप का निर्माण करवाया, तो आपको सभी को पता है। यहाँ पर चंद्र महल, सिसोदिया रानी का महल, जल महल का निर्माण, जयपुर, दिल्ली, मथुरा, उज्जैन, वाराणसी में जंतर मंतर का निर्माण, मावठा झील तथा गौड़िया संप्रदाय के मंदिर का निर्माण करवाया था किसने? सवाई जयसिंह ने। जयपुर का प्रथम राजपूत शासक जिसने सती प्रथा की रोकथाम हेतु प्रयास की तथा विधवा विवाह को मान्यता प्रदान करने हेतु नियम बनाए, तो ये सवाई जयसिंह ने। किसने बनाए थे? सवाई जयसिंह ने। जयपुर के किस शासक के समय जयपुर की जनता ने कैप्टन ब्लेक नामक अंग्रेज़ की हत्या की थी? तो ये सवाई जयसिंह तृतीय ने। ध्यान रखना, वो अलग है, ये सवाई जयसिंह तृतीय। इसने क्या, जयपुर की जनता ने ब्लैक नामक अंग्रेज़ की हत्या कर दी थी। किस शासक के समय जयपुर में लॉर्ड लुडलो ने कन्यावध, दहेज प्रथा और सती प्रथा बाल विवाह पर रोक लगाई? तो किस शासक के समय? राम सिंह द्वितीय के समय। ध्यान रखना, राम सिंह द्वितीय के समय जयपुर के अंदर क्या लॉर्ड लुडलो थे, उन्होंने कन्यावध, दहेज प्रथा, सती प्रथा, बाल विवाह पर रोक लगाई थी। किस शासक का शासनकाल ब्लू पोट्री कला का स्वर्णकाल कहलाता है? तो ये राम सिंह द्वितीय का। बड़ा शानदार पॉइंट अभी, राम सिंह द्वितीय। सवाई राम सिंह द्वितीय के काल में स्वामी दयानंद सरस्वती जयपुर कितनी बार आए? तो ये आए थे, ध्यान रखना, दो बार आए थे। किसके समय? सवाई राम सिंह द्वितीय के समय आए थे स्वामी दयानंद सरस्वती। मानसिंह द्वितीय की 1970 में पोलो खेलते हुए घोड़े से गिर जाने से मृत्यु कहाँ पर हुई थी? लंदन के अंदर। किसकी? मान सिंह द्वितीय की। किस जयपुर शासक को बब्बर शहर के नाम से जाना जाता था? तो माधो सिंह प्रथम, ठीक है, माधो सिंह है प्रथम द्वितीय, यानी कि किस जयपुर शासक को बब्बर शहर के नाम से जाना जाता था? तो ध्यान रखना ये द्वितीय आएगा, ठीक है, माधो सिंह द्वितीय है, वो बब्बर शहर के नाम से जाना जाता था। किस शासक के शासनकाल में ब्रिज वल्लभ कवि के द्वारा जयपुर बहार नामक ग्रंथ की रचना की गई? तो ये माधो सिंह द्वितीय, ठीक है, माधो सिंह द्वितीय। किस शासक के शासनकाल में सेना की भर्ती और वेतन के लिए बख्शी नामक अधिकारी की नियुक्ति की गई? ये क्वेश्चन टपक चुका है, अभी एग्ज़ाम के अंदर आया था। तो जगत सिंह द्वितीय, ये पता नहीं फ़र्स्ट ग्रेड के अंदर आया था, पता नहीं आया था एक में संस्कृत विभाग में इस तरह आया था एग्ज़ाम के अंदर, सेना की भर्ती और वेतन के लिए बख्शी नामक अधिकारी की नियुक्ति की, तो जगत सिंह द्वितीय के शासनकाल में।
प्रताप सिंह के समय किस चित्रकार ने ईश्वर सिंह का आत्म का चित्र बनाया था? तो साहिब राम ने। किसने बनाया था? साहिब राम ने। किस शासक को जयपुर का बदनाम शासक के रूप में जाना जाता है? तो जगत सिंह द्वितीय। ध्यान रखना, जगत सिंह द्वितीय को जयपुर का बदनाम शासक कहते हैं। सवाई प्रताप सिंह के संगीत गुरु कौन थे? चांद खां। ध्यान रखना, सवाई प्रताप सिंह के संगीत गुरु कौन थे? चांद खां। बड़े शानदार क्वेश्चन है, ध्यान रखना एग्जाम में। बृजपाल भट्ट, द्वारकानाथ भट्ट, चांद खां, गणपति भारती कवियों का संबंध किससे है? तो ये प्रताप सिंह के संबंध है इनका। बाईस कवि, बाईस ज्योतिष, बाईस संगीतज्ञ जिन्हें गुणीजन खाना कहा जाता था, इन संगीतज्ञ को गंधर्व बाईसी कहते थे। ये किसके दरबार के अंदर शोभा बढ़ाते थे? तो ये प्रताप सिंह के दरबार में शोभा बढ़ाते थे। कोटा शासक छत्रसाल व जयपुर शासक माधो सिंह के मध्य बटवाड़ा का युद्ध कब हुआ, जिसमें जयपुर की सेना पराजित हुई थी? तो ये बटवाड़ा का युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ के अंदर। किसके बीच हुआ था? ये कोटा शासक छत्रसाल और जयपुर शासक माधो सिंह के मध्य हुआ था बटवाड़ा का युद्ध सत्रह सौ इकसठ में। राजपूतों का एकमात्र शासक जिसने मराठों के दबाव से आत्महत्या की, तो ये ईश्वरी सिंह ने, ठीक है, ईश्वरी सिंह ने मराठों के दबाव से आत्महत्या कर ली थी। अब देखो माधो सिंह प्रथम द्वारा लड़े गए युद्ध, एक तो है काकौड़ा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ, बटवाड़ा का युद्ध सत्रह सौ इकसठ, मावला मंडोली का युद्ध सत्रह सौ सड़सठ, राजमहल का युद्ध सत्रह सौ सैंतालीस और बगरू का युद्ध सत्रह सौ अड़तालीस। तो ये माधो सिंह प्रथम द्वारा लड़े गए युद्ध हैं। जयपुर के किस शासक को जागृत देव व भूमिया देव के उपनाम से जाना जाता है? तो ये ईश्वरी ईश्वर सिंह को जाना जाता है। किसको? जागृत देव और भूमिया देव के नाम से जानते हैं किसको? ईश्वर सिंह को। सवाई जय सिंह ने सत्रह सौ इकतालीस में मंगवाना या गंगवाना के युद्ध में किन रियासत की सेनाओं को हराया? तो ये जोधपुर और नागौर, ठीक है। किसने? सवाई जय सिंह ने। किसको हराया? जोधपुर नागौर को। अब देखो सवाई जय सिंह द्वितीय के बारे में, सवाई जय सिंह द्वितीय के बारे में देखो, जय सिंह ने भरतपुर जाट शासक बदन सिंह को ब्रिजराज की उपाधि दी थी सवाई जय सिंह द्वितीय ने। मोहम्मद शाह ने जय सिंह को राज राजेश्वर श्री राजाधिराज स्वाई की उपाधि दी थी मोहम्मद शाह ने जय सिंह को। फिर जय सिंह ने यूक्लिड के ग्रंथ एलिमेंट्स ऑफ ज्योमेट्री का संस्कृत में अनुवाद किया था। तो ये सवाई जय सिंह के द्वितीय के बारे में कुछ बातें हैं, ये आपको याद रखनी है। जयपुर के किस शासक को आधुनिक चाणक्य कहा जाता है? तो जयपुर का ऐसा कौन सा शासक है जिसको आधुनिक चाणक्य बोलते हैं? तो ये सवाई जय सिंह को। इसको सवाई जय सिंह को। आमेर का पहला शासक जिसने आमेर किले की सैन्य किलाबंदी करवाई थी वो था विष्णु सिंह। कौन था? आमेर का पहला शासक जिसने आमेर किले की सैन्यबंदी करवाई, विष्णु सिंह। हाया बाहरट, हरिनाथ, सुंदरदास, पुंडरीक विठल, दादू दयाल किस शासक के दरबारी विद्वान थे? तो ये थे मान सिंह प्रथम के, ठीक है, मान सिंह प्रथम के दरबारी विद्वान थे।
अकबर ने आमेर के किस शासक को राजा व अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी? तो ये दी थी भारमल को। ये क्वेश्चन भी पिछली बार पता नहीं लेब असिस्टेंट है इस तरह के एग्जाम में आया था कि अकबर ने आमेर के किस शासक को राजा व अमीर उल उमरा की उपाधि दी, तो भारमल को। किस शिलालेख में कछवाहा राजवंश के शासकों को रघुवंश तिलक कहा गया? तो ये आमेर को, ठीक है, किसको कहा गया? रघुवंश तिलक है आमेर को। नेक्स्ट देखो, मान सिंह ने कबूला अभियान के बाद आमेर का नया झंडा पचरंगा नीला पीला लाल हरा काला बना दिया। इसमें पहले किस रंग का था? ये पहले सफेद रंग का ही था, लेकिन कबूला अभियान के बाद आमेर का नया झंडा बन गया था। जयपुर राज्य की भूमि संबंधी रिकॉर्ड को क्या कहते हैं? तो जयपुर राज्य के जो भूमि संबंधी रिकॉर्ड है उसको अड़सठा बोलते हैं, अड़सठा बोलते हैं। किस शासक ने आमेर राज्य को बारह भागों में बांट लिया, इसलिए आमेर रियासत बारह कोटड़ी के नाम से प्रसिद्ध है? तो ये पृथ्वीराज ने, ठीक है, पृथ्वीराज ने आमेर राज्य को बारह भागों में बांटा और फिर आमेर रियासत बारह कोटड़ी के नाम से प्रसिद्ध हुई। मिर्जा इस्माइल जयपुर के किस शासक के प्रधानमंत्री थे? तो मिर्जा इस्माइल जयपुर के किस शासक के थे? मान सिंह द्वितीय के, ध्यान रखना मान सिंह है द्वितीय के। तो आज अपने 406 क्वेश्चनों तक बस बात करेंगे, बस लगभग मान के चलो भी दो पार्ट इसके और बनेंगे इतिहास के, ठीक है। चार नंबर हो गया, पाँच और छह दो पार्टों में ये इतिहास है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में अपनी जो कला संस्कृति है ना, जैसे वो अपने स्टार्ट करेंगे कक्षा दस के अंदर, जैसे मंदिर वगैरह, आभूषण वगैरह है, चित्रकला है, ये अपने कक्षा दस के अंदर स्टार्ट करेंगे। तो ये बस आपको छोटे छोटे पार्टों में मैं रिवाइज कराऊँ, लगभग पच्चीस मिनट की क्लास आपको रोज मिलती रहेगी बढ़िया तरीके से। और आप बुक ले लेना और सुबह आपको मेरी इंडिया और वर्ल्ड की करंट अफेयर्स की डेली आपको सात बजे मेरी करंट की क्लास है मिलती है, ज़रूर आप ज्वाइन करें। बाकी आपको ऐप के अंदर पूरे साल की इंडिया वर्ल्ड की करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज चल रही है और स्कूल व्याख्याता की चल रही है, इंडियन पॉलिटी की चल रही है, एनसीईआरटी की टेस्ट सीरीज चल रही है। बस आप बढ़िया तरीके से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते रहना। ऐप से PRATAP CLASSES का प्ले स्टोर से डाउनलोड करें ऐप है और बढ़िया तरीके से आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।